लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें प्रापर्टी एक्सपो में ECS की एलेक्ट्रिक बाइक्स ने खीचा ध्यान तीन घंटे की चार्जिंग पर कर सकते हैं 70 किलोमीटर का सफर पनवेल में आयोजित प्रापर्टी एक्सपो में ECS कंपनी ने एक ऐसी बाइक्स लांच की है जो ना तो शोर मचाती है ना ही प्रदूशन फैलाती है महस्तीन घंटे की चार्जिंग में 60-70 किलोमीटर का सफर कराती है इतना ही नहीं बाइक को चलाने के लिए ना तो लाइसेंस की जरूरत है ना ट्राफिक पुलिस की टेंशन है मार्केटिंग हेट विकरम संग्वी ने बताया कि बढ़ते प्रदूशन और पेट्रोल की बढ़ती कीमतों के मद्दे नजर यह एलेक्ट्रिक बाइक बेहद उपयोगी है उन्होंने का कि हमने यहाँ फ्लाई इगल नाम से अलेक्ट्रिक बाइक सोकेस किये हैं जो नए दौर की जरूरत है इसमें वेरियस रेंजेस अवेलेबल है, कलर्स अवेलेबल है और अलग मॉडल्स भी हैं हमारे पास जैसे फ्लाई है, इगल है, टफ है और एक जूम है यह वेहिकल डिजाइन की गई है तो बी पॉल्यूशन फ्री, विच यूथ एंड हाउस वाइवस बी अडॉप्टिंग, ताके आने वाले समय में पॉल्यूशन और एकोनोमी दोनों ही बरकरार है बतादे हैं कि ECS की एलेक्ट्रिक स्कूटर्स ऐसे डिजाइन किये गए हैं जो सिंगल चार्जिंग पर आपके स्कूल, कॉलेज या सौपिंग माल तक पहुचा सकते हैं 40-60 किलोमिटर के दायरे में आने जाने वाले चात्रों और घरेलू महिलाओं के लिए बिना खर्च का सबसे अच्छा साधन है इसलिए इसे देखने वाले भी तारीव किये बिना नहीं रहते किसी भी प्रकायर की पुलिस की परेशानी नहीं है और इसकी रफ्तार भी कम ही है ज्यादा नहीं है आप ज्यादा चलाना भी चाहें तो नहीं चला सकते हैं इसके लिए safe भी है जीवन के लिए और तीसरी सब बड़ी समस्या जो आज भारत देश में pollution का है उसके लिए जीवन दान है pollution की समस्या इससे दूर होगी safe रहेगा चाल जादा नहीं बढ़ाई जा सकती है और जीवन भी safe रहेगा और वातावरण भी safe रहेगा और इसको चलाने में भी सुधा है और किसी भी प्रकार का खर्च नहीं है तो यदि आप भी किसी ऐसी electric bikes के बारे में सोच रहे हैं जो आपकी जेब का खर्च बचाए और पर्यावरण को भी safe रखे तो ECS की ये गाड़ियां आपके लिए अच्छा विकल्ब हैं आप इने खुद भी आजमा सकते हैं Bureau Report, TV One India